जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं टॉप 15 सामान्य विज्ञान के क्वेश्चंस, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स जैसे कि दोस्तों soldier general duty, soldier tradesman, soldier clerk, soldier store keeper या फिर सोल्जर टेक्निकल, आप चाहें किसी भी ट्रेड्स की तैयारी कर रहे हैं आर्मी में, आपके लिए ये जो क्वेश्चंस हैं बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारा आज का, दाब का एसआई मात्रक क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों आपका ये, दाब का एसआई मात्रक क्या है? तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी पास्कल। ठीक है, दाब का जो एसआई मात्रक होता है दोस्तों वो होता है कौन? पास्कल। क्वेश्चन नंबर दो बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और आपके आर्मी के जीडी का जो एग्जाम होता है या फिर ट्रेड्समैन का जो एग्जाम होता है उनमें दोस्तों इसी तरह से सिंपल सिंपल क्वेश्चन आते हैं और उनके लिए आप ज़्यादातर गलत करके आते हैं, क्योंकि इसका रीजन बस एक ही है कि आप इन क्वेश्चंस पे ध्यान नहीं देते हैं। आप सोचते हैं ये तो बहुत सिंपल है और यही क्वेश्चंस जब आपको आर्मी के आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं तो आप इनको गलत कर देते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दो है, एक इंच में कितने सेंटीमीटर होते हैं? ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी 2.54 सेंटीमीटर। एक इंच में 2.54 सेंटीमीटर होते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन जो है वो निकल जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये भी। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा ऑप्शन ए आपका विटामिन सी है जो दोस्तों वो छिली हुई सब्जियों को धोने से निकल जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर है, गाय के दूध का रंग किसकी मौजूदगी के कारण हल्का पीला होता है? आपने देखा होगा गाय का जो दूध होता है वो हल्का पीला होता है, तो उसमें किसकी मौजूदगी होती है जिसके कारण वो हल्का सा पीला दिखाई देता है? तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा ऑप्शन बी कैरोटीन। ठीक है, कैरोटीन की मौजूदगी के कारण गाय का जो दूध होता है वो हल्का पीला होता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, उपस्थि और हड्डियों के निर्माण और संप्रेषण में कौन सा तत्व आवश्यक होता है? क्वेश्चन को एक बार फिर से पढ़ देता हूं अगर आपके समझ में नहीं आया हो। उपस्थि और हड्डियों के निर्माण और संप्रेषण में कौन सा तत्व आवश्यक होता है? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा ऑप्शन ए कैल्शियम। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, अधिकतम पोषक तत्व कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, छोटे आंत। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन है दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम्स में, चाहे आप किसी भी ट्रेड की तैयारी कर रहे हैं, ये क्वेश्चन आपको 90% देखने को इस बार मिल जाएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन है दोस्तों आपके हर एग्जाम में रिपीट होता रहता है, ज़्यादातर रिपीट होता है। किस उपकरण का प्रयोग उड़ते हुए विमान की ऊंचाई मापने के लिए किया जाता है? तो ऐसा कौन सा उपकरण है जिसका प्रयोग उड़ते हुए विमान की ऊंचाई मापने के लिए किया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी, अल्टीमीटर। अल्टीमीटर नामक यंत्र जो है दोस्तों, उससे उड़ते हुए विमान की जो है वो ऊंचाई मापी जा सकती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको नोट कर लीजिए दोस्तों, आपके लिए ये जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम में देखने को जरूर मिलेगा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? दोस्तों सेकंड मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो का। ठीक है, वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है ऑप्शन ए, हीलियम। जो दोस्तों एरोप्लेन के टायर होते हैं इनमें कौन सी गैस भरी जाती है? तो उसमें होती है दोस्तों हीलियम गैस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, लोहे को इस्पात में बदलने के लिए कौन सी धातु मिलाई जाती है? ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, मुझे आपको ये कहने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए कि कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं है। ठीक है, इस वीडियो में जो 15 क्वेश्चन है मैं आपको बता दूं, सभी के सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं और आपके ये जो क्वेश्चंस हैं वो पिछले किसी न किसी एग्जाम में आ चुके हैं। मैं अपनी वीडियो में एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं डालता हूं जो कि आपके कुछ पिछले साल के जो पेपर्स हैं उनमें नहीं आया हो। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है, लोहे को इस्पात में बदलने के लिए कौन सी धातु मिलाई जाती है? क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा option C, nickel. Question number दस है, किस प्रकार के रोग में खून का थक्का नहीं जमता? किस प्रकार के रोग में खून का जो है वो थक्का नहीं जमता है? तो क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर होगा ऑप्शन ए, हीमोफीलिया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ चलने से पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram channel SHIVA ONLINE CLASSES से इसको बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है दोस्तों आपका, शरीर से हृदय की ओर ले जाने वाली रक्तवाहिनी क्या कहलाती है? ठीक है, शरीर से हृदय की ओर जो रक्त को ले जाती हैं रक्तवाहिनी, उनके लिए क्या कहा जाता है? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर है ऑप्शन बी, सिरा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह है, पित्त का पीएच मान कितना होता है? पित्त का पीएच मान कितना होता है? तो क्वेश्चन नंबर बारह का दोस्तों आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी 7.7। पित्त का जो पीएच मान होता है वो 7.7 होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, रानीखेत बीमारी फैलती है। रानीखेत बीमारी फैलती है जीवाणु और विषाणु दोनों से, कवकों द्वारा, जीवाणु द्वारा या फिर विषाणु द्वारा। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही आंसर ऑप्शन डी विषाणु द्वारा। ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ताप बढ़ने से ध्वनि की चाल में क्या परिवर्तन होता है? ताप बढ़ने से ध्वनि की चाल में क्या परिवर्तन होता है? पहले घटती है, फिर बढ़ती है, समान रहती है, घटती है या फिर बढ़ती है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी है, ताप बढ़ने से ध्वनि की चाल जो है वो बढ़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, प्रकाश वर्ष मात्रक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन मैं आपको बार-बार अपनी वीडियोस में इसलिए लेकर आता हूँ कि क्योंकि दोस्तों ये जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम में भी बार-बार आता रहता है, इसीलिए इस क्वेश्चन को मैं अपनी वीडियोस में बार-बार डालता रहता हूँ। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सही आंसर है आपका ऑप्शन बी दूरी। प्रकाश वर्ष जो है दोस्तों वो दूरी का मात्रक है। तो ये थे दोस्तों फिफ्टीन क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बता देना। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना। और हाँ, एक बात आपको और बता देना चाहता हूँ कि अगर आपका कोई फ्रेंड है जो कि आर्मी की तैयारी कर रहा है और उसके लिए हमारे चैनल के बारे में नहीं बताया, तो उसके साथ में आप इस चैनल के बारे में डिस्कस ज़रूर करेंगे और उसके लिए इस चैनल को बताएंगे कि ये जो चैनल है इस पर आर्मी के रिलेटेड जो है वो एग्जाम्स की तैयारी कराई जाती है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। Thank you for watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।